Hello Sun Moon I am rising Sagittarius Welcome to my channel Dreamed Eirut यह आपके पर्सन की true intention के अभाले से एटिंग है और एक जनरे डिंग होगी Timeless collective message Timeless means जब भी आप इस message को देहें कि आपसे resonate करेगा कोई time limit नहीं है collective means जितना resonate करें उतना ले अगर आप मेरी छाल इस ने नहीं है तो सब्सक्राइब करें अगर को आप मरसे परसेंरिच या भी आप करें चाहिये तो यह आपमोराय इसन पर телефон कर सकते हैं पोलो करें मेरी facebook पेज ipes फॉर लाइ शेशन सू लैकट सी हर चीज़ की लिंक जхर डिस्क्रीप्शिन में मौझ है फिर्सट काड जो है यहां पर डिसपॉंदेंस तो यहां पर आपके परसन की जो इनरजी है वह इस वट लियूसी है उन्हें आर डिप्रेशन में है वह होब लसς पील कर रहे हैं कोई उमीद नजर नहीं आ रही हैं उनकी इमोशन्स ऐसे हैं कि इस सिचुएशन में कोई उमीद नहीं आ रही हैं कि चीजे बहतर हो की तरफ जाएंगी या नहीं जाएंगी और बहुत दिल गृपता और डेस्परेड भी हो सकते हैं बट वह बहुत ज़रा डिप्रेशन में है वह हैं सय ölता हैं उम्यद है जोए तो वह अपनी लाइफ मैं जोए जोए को बहुत जाता है वह अपनी लाइफ में जोए कोई ऐसे सिचुएशन चाहते हैं जिसमें उनकी लाइफ के खुशय वापस उनकी जिंदम है खुष्ष्रे में आजेंडिये। और वो अपने आपको खुष्रक्ने के कोशिश ने किسले हैं ने माति हैं। कि गैसा खुष्रनी को कि उनकोई हम आते हैं, whilst perdeं यही हमत आती है. था दोंकिन उनमीस्दु हैं। को अपने उンニदए लहा हुकता हैं, इस तरह से के वो अपने पुरी आदस्वों से या उन सीचुएशन से उन चीजों से दूर है जिसे उनकी life effect हो रही है उनकी love life effect हो रही है तो तो जाते हैं कि चीजे ठीक हाँ हैं, आपके साथ एक रीनीवल को आपनाना चाहते हैं lub करना है, तो छाते हैं, चीजे अच्छीू बहतर हों। मेंस के दुपारे से एक नई सिरे से शुरू करें, अगर वो इस रिलेशंशिप में रिन्यूमल चाहते हैं, वो चाहते हैं कि इन सब चीज़ों को आप माफ कर दें, अगर उन्हेंने कोई ऐसा कुछ किया है इसकी वज़ा से उनके रिलेशंशिप बहुत एफेक्ट है और उन इस रिलेशंशिप में रिलेशंशिप में उमीद खो चुके हैं कि इस रिलेशंशिप में कोई रिन्यूमल होगा लेकिन वो चाहते हैं ऐसा तो इस लिए वो इस थर्ड पार्टी से बहुत अधर डिस्पॉंटेड हैं, वो आपको एक ओफर करना चाहते हैं, वो आपके शोका चाहते हैं, इस बनागें शोजाता है कि अनको बन को बतम्स और ऑफर, वो चाहते हैं, बल Пग ओ लिए जो चाहते हैं और अद्ड को से आपके साफ्वार हैं, और अपको बनी इनम्स और चाहते हैं यहां पर हो सकते हैं थर्ड पार्टी सिचुशन स्टिल है और वह स्टिल थर्ड पार्टी पे इन्वेस्ट कर रहे हैं और वह आपके साथ भी बैलेंस बनाने की कोशिश करना चाहते हैं यह थर्ड पार्टी कुछ ऐसी है जो के अपनी अजारादारी चाहती है जैसे वह चाहें वैसा हो बट वस्टिल गईने कहीं आपको भी मिस करते हैं वह आपके साथ जो है वह फ्ली करते हैं एमोशनल अटैश्मेंट और सूल कनेक्शन फ्ली करते हैं इसलिए वह आपको भी लेके चलना चाहते हैं यह वह आपको आप कि वह पैंटिकल देखते हैं९ा आपको आप पर्सन यहान है जो उनको निर्चर करता है ou अब भूण हो् sings और यहां पर जो भी 3rd party है वहां पर money involved है तो हुसत है वह money उनको support करते है money से support करते हैं यह कुछ है उनके responsibility है financial responsibility है उनके ओपर के वह उस person को support करें यह उनकी family भी हो सकती है तो यहां पर still वह आपको miss करते हैं और अभी भी decide नहीं कर पारे हैं कि वह उनके किस तरफ जाना है yes इसलिए वह नाउमीद से हो रहे हैं यहां पर आपके साथ जो हो सकता है कि break up situation चल रही है वह आपको भी साथ साथ लेकर चलना चाते हैं बड़ ऐसा हो नहीं पा रहा उनके heart messages दिख लेते हैं क्या है I don't react when people mention you जब लोग आपके बारे में बात करते हैं तो वह कोई reaction नहीं देते उसलिए लोगों को आपका पता हो और वह नहीं चाहते हों कि यह situation का लोगों को पता चले जो भी है तो इसलिए वह कोई response नहीं देते हैं we both know I am not the one for you तो उनको लगता है कि हम दोनों यह आप और वह उस दोनों यह समझते हैं कि वह आपके लिए सही partner नहीं है तो इसलिए उनको भी इसलिए भी ऐसा लगता था और वह तभी उन्होंने थर्ड पार्टी रखी अपने साथ यह उन्होंने शादी कर ली इस तरह की कोई situation है you speak to me through music तो जब वह music सुनते हैं तो आपसे आपके बारे में सोचते हैं I know I messed up everything तो उनको पता है कि उन्होंने ही चीदों को messed up किया है यही खराब किया है I cannot stop thinking about you just being near you is intoxicating तो आप आपके साथ रहना उनको ऐसा लगता है कि नशे की तरह है आपसे दूर जाना दिरूर नहीं जा सकते है जैसे नशे को नहीं छोड़ा जा सकता था वैसे आपको भी नहीं छोड़ा जा सकता so यह सब उनकी thinking है जो आप दिल में है उनके बाते जो आपसे कहते नहीं as time or उनके दिल में इस वक्त में आ रही हैं so that was your reading if it resonates you please let me confirm in a comment below like my video, subscribe my channel and thanks for watching